अगली खबर आ रही है सतना जिले से, जहां गाड़ियों में आग लगने से लगातार हो रहे हादसों के बीच सतना के रामनगर क्षेत्र में भी घर के बाहर खड़ा एक वाहन जलकर नष्ट हो गया। वाहन में आग लगने के इस मामले से गांव में अफरा तफरी का माहौल निर्मित हो गया। जानकारी के मुताबिक रामनगर थाना क्षेत्र के ग्राम नौगांव नंबर एक में मंगलवार को देर रात घर के बाहर खड़ा लोडर अचानक आग की लपटों से घिर गया। वाहन बृजनंदन सिंह निवासी नौगांव नंबर एक का था और रात में उसके घर के बाहर खड़ा था। बताया जाता है कि वाहन मालिक बृजनंदन सिंह ने काम खत्म कर लौटने के बाद वाहन खड़ा कर दिया था, घर के अंदर चले गए थे। अचानक गांव के कुछ लोगों ने उनके छोटा हाथी में आग लगने की लपटें देखकर शोर मचाया तो तमाम लोग वहां पहुंच गए। वाहन में आग लगने की सूचना फायर ब्रिगेड को दी गई, लेकिन घंटों बाद भी दमकल वाहन नहीं पहुंचा। लोगों ने अपने स्तर पर भी आग बुझाने की कोशिश की, लेकिन आग के विकराल रूप ने उनमें हिम्मत ही नहीं बधने दी। आग की ऊंची उठती लपटों के कारण ग्रामीण डीजल टैंक में ब्लास्ट होने की आशंका से घिरकर दहशत में आ गए थे। लिहाजा लोग दूर खड़े रहे और देखते ही देखते पूरा वाहन जलकर नष्ट हो गया। इस अग्नि हादसे की सूचना पुलिस को भी दी गई है। आशंका यह भी जताई जा रही है, यह अग्निकांड किसी असामाजिक तत्व की हरकत का नतीजा भी हो सकता है। वाहन में किसी ने जानबूझकर आग लगाई हो सकती है। आपको बता दें कि पिछले दिनों सतना में एक ही दिन में कुछ ही घंटों के अंदर दो वाहन आग से जलकर नष्ट हो गए थे। शहर के नए फ्लाईओवर पर दौड़ रही एक स्कूटी चलते चलते जलने लगी थी, जबकि रामपुर बघेलान बस स्टैंड के पास सड़क किनारे खड़ी एक बाइक भी धू-धू कर जल गई थी।